और ये है बच्चों हमारा LPP GRAPH, linear programming program का ये GRAPH है। इससे हमें समस्याओं को GRAPH के जरिए, आलेखीय विधि के जरिए बच्चों हल किया जाता है, ठीक है। और ये एग्जामिनेशन बच्चों हमारा ना, ये पाँच मार्क्स का क्वेश्चन एग्जाम में आता है, ठीक है। यदि इस वीडियो को आप पूरी तरह से देख लोगे, समझ लोगे तो बच्चों पाँच नंबर आपका क्लियर। आगे बढ़ते हैं। देखिए क्या कहता है बच्चों, कहता है आलेख द्वारा निम्न रेखीय प्रोग्रामर समस्या को हल कीजिए। और ये देखिए हमारा इनइक्वलिटी दिया हुआ है, ठीक है, x plus y less than equal to fifty, three x plus y less than equal to ninety और एक्स ग्रेटर देन जीरो और वाई ग्रेटर देन जीरो, ठीक है। तो चलिए बच्चों आइए हम अब समस्याओं को सुलझाते हैं और हम क्वेश्चन का सॉल्यूशन करते हैं, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हमें करना क्या है, मेरी बातों को आप समझ लीजिए, ठीक है, उसके बाद हम सॉल्यूशन करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन तो आपको दिख ही रहा होगा बिल्कुल, मैं इसलिए बिल्कुल आराम आराम से आपको क्वेश्चन को समझाते हुए आगे बढ़ूंगा बच्चों, ठीक है। तो देखिए बच्चों अब मैं आपके क्वेश्चन जो है आपके सामने रख दिया हूँ बिल्कुल। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या कहता है <clears throat> कि ए एक्स प्लस वाई, ठीक है, ए एक्स प्लस वाई और ये less than equal to fifty है बच्चों। इसका हमको संगत समीकरण पहले लेना है, ठीक है। इसका संगत समीकरण हो जाएगा एक्स प्लस वाई बराबर फिफ्टी, यानी जिसको हम पचास कहते हैं, ठीक है। दूसरा हमारा समीकरण है बच्चों थ्री एक्स प्लस वाई और ये बराबर जो हो जाएगा, सॉरी लेस देन ये है हमारा नाइन्टी, तो इसका भी संगत समीकरण लिया जाए तो हो जाएगा थ्री एक्स प्लस वाई और इज इक्वल टू नाइन्टी, ठीक है। और एक तीसरा जो दिया हुआ है, ये हमारा दिया हुआ है एक्स ग्रेटर देन जीरो और वाई ग्रेटर देन जीरो। इसका मतलब बच्चों याद रखना है, बिल्कुल हमेशा याद रखना है, इसका मतलब प्रथम पाद होता है। इसका मतलब क्या होता है, प्रथम पाद होता है। हमेशा ये आपको याद रखनी है, इसका मतलब प्रथम पाद होता है, ठीक है। अब देखिए बच्चों मैं थोड़ा सा आपको समझा दूं, फिर इसको हम आलेखीय विधि से बिल्कुल हल करेंगे। तो जो हमने संगत समीकरण बनाया है, ठीक है, उसको आप या तो क्या करो ना कि आप इस तरह से खांचा बना लो, ठीक है। पहले GRAPH को ड्रॉ करना है, बिल्कुल इत्मीनान से आप खांचा बना लो, एक डायग्राम बना लो, ठीक है, और इस तरह से, और इधर जो है बच्चों इधर लिख दो हमारा एक्स और इधर लिख दो वाई, ओके।
उसके बाद देखिए बच्चों क्या करना है कि एक्स में पुट करो ज़ीरो, ठीक है। तो यहाँ एक्स बराबर जीरो रखोगे तो यहाँ वाई बराबर पचास आ जाएगा, ओके। इसके बाद क्या करना है बच्चों, यहाँ पुट करना है आपकी बार वाई बराबर जीरो तो एक्स में पचास आ जाएगा, ठीक है। चलिए अब इसका हम खांचा तैयार करते हैं और इसका हम बच्चों इस तरह से डायग्राम बना लेते हैं, ठीक है। यहाँ भी इसी प्रकार से डायग्राम बनाएंगे बच्चों, बिल्कुल, है ना। यहाँ एक्स और यहाँ वाई, पहले हम एक्स को ज़ीरो रखेंगे तो तीन गुने ज़ीरो ये ज़ीरो हो जाएगा और वाई में नाइन्टी चला आएगा। आपकी और वाई में ज़ीरो रखेंगे बच्चों तो ये हमारा एक्स में तीस चला आएगा, ठीक है। सबसे पहला काम इसको हम अपने GRAPH पेपर पर, ठीक है, बिल्कुल इत्मीनान से हम इसको रखेंगे, ठीक है। उसके बाद हम चर्चा करेंगे, ठीक है ना। चलिए थोड़ा सा हम आगे बढ़ाते हैं और GRAPH को खींचने का हम प्रयास करते हैं बच्चों, ताकि आपको अच्छी तरीके से बिल्कुल समझ में आ सके। <clears throat> ओके, चलिए हम एक डायग्राम अब तैयार करते हैं, ठीक है। आपको खांचा अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा, फिर हम विशेष चलेंगे अपने क्वेश्चन पर, ठीक है ना। चलिए हमने, हम क्या करेंगे बच्चों, बिल्कुल इत्मीनान से, ठीक है, बिल्कुल ढंग से, बिल्कुल ढंग से, बिल्कुल इत्मीनान से क्वेश्चन को हम सोल्व करेंगे ताकि हमारा क्वेश्चन जो है ना बिल्कुल आराम से बन सके, ठीक है। यहाँ तक तो क्लियर जा रहा होगा आपको, ओके। चलिए बच्चों थोड़ा सा आगे बढ़ा देते हैं ताकि आपको अच्छे समझ सके। चलिए ठीक है, ओके, दिख गया। अब देखिए आप या तो दस दस का इंटरवल ले लो, हम ऐसा करते हैं दस दस का इंटरवल ले लेते हैं, ठीक है। इधर लेते हैं दस, ये हो गया बीस, ये हो गया हमारा तीस, ये हो गया, हो गया बच्चों हमारा चालीस, ये हो गया बच्चों हमारा पचास, ये हो गया हमारा साठ, इधर हम लेते हैं सत्तर, इधर लेते हैं अस्सी और इधर लेते हैं नब्बे तक। इधर भी कोशिश करते हैं दस, बीस, बराबर दूरी होनी चाहिए, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी और ये हमारा नब्बे।
ठीक है, जितना ज़रूरत है उतना ही लेते हैं। ठीक है, अब देखिए क्या करना है। यदि इसकी बात की जाए, ठीक है, तो पहला एक्स में ज़ीरो है और ये हमारा बच्चों आपको मालूम होगा कि एक्स ओ और ये वाई हमारा है। ठीक है, तो हमारा पहले पहला बिंदु है बच्चों जीरो और पचास। ठीक है, तो एक्स में जीरो और पचास यहाँ पे आएगा। ठीक है, फिर क्या करना है, अब की बार हमारा वाई में जीरो है, वाई जीरो है, एक्स पचास है, तो यहाँ पे आएगा। ठीक है, मैं मोटा बिंदु कर देता हूँ। सबसे पहले सबके संगत समीकरण को खींच देना है। ठीक है, हमने खींच दिया, देखिए बिल्कुल आराम से खींचिए, कोई परेशानी ना हो। ठीक है, इसको हम मोटा कर दें ताकि बच्चों हमको परेशानी ना हो। ठीक है, और बाकी देखिए इधर आगे का डायग्राम डॉटेड लाइन से आप खींच सकते हो, इधर का भी आप डॉटेड लाइन से कर चुकी हमारा देखिए इसका मतलब जो दिया हुआ है ना बताएंगे आपको। ठीक है, ये पहला GRAPH ड्रॉ हो गया। दूसरा कहता है बच्चों कि हमारा y में नब्बे, ठीक है, और फिर x में हमारा तीस है। ठीक है, इसको मोटा बिंदु कर दो। सबसे पहले GRAPH को हम खींच लेते हैं, यानी संगत जो समीकरण है उसको खींच देते हैं। चलिए खींचा जाए। ठीक है, इसको मोटा कर दो थोड़ा सा बाबू। आगे GRAPH को डॉटेड कर दीजिए, इधर नीचे के GRAPH को डॉटेड कर दीजिए। ठीक है, हमारा ये पॉइंट हो गया। <clears throat> अब देखिए क्या करना है। ठीक है, अब इसकी ज़रूरत पड़ने वाली है, तो अब हम रफ वर्क करते हैं। ठीक है, रफ वर्क क्या, इस फिगर को मैं साइड बगल में रख देता हूँ और इसी के जैसा मैं एक अलग से फिगर बनाता हूँ। ठीक है, ज़रा देखिए इस फिगर को मैं साइड कर देता हूँ, यानी चूँकि इसकी ज़रूरत हमें पड़ने वाली है। ठीक है, मैं एक दूसरा पेज लेता हूँ। ठीक है, इस तरह से, चलिए इस तरह से लेते हैं और इस पेज पर इस फिगर को बनाता हूँ, फिर आपको समझाता हूँ। ठीक है, हमारा जो है <clears throat> बिल्कुल इत्मीनान से आप एक डायग्राम खींच दो।
यहाँ तक हमने ले लिए। अब यहाँ से आगे खींच देते हैं, खींच दिए। इधर भी ले लेते हैं दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी और ये नब्बे। इधर ले लेते बच्चों दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी और ये नब्बे। ठीक है, इसका महत्व तो भी पता चलेगा बच्चों बिल्कुल अभी तुरंत। <clears throat> हमारा जो बिंदु है यहाँ पे, ठीक है, ये पहला बिंदु एक ये है और ये एक दूसरा बिंदु ये है। ठीक है, मैं इसमें क्या करता हूँ कि इस पे रेखा खींच देता हूँ उसी के जैसा। ठीक है, इधर डॉटेड, इधर डॉटेड। दूसरा हमारा है ये पॉइंट और ये पॉइंट। ठीक है, इसको ही मैं मिला देता हूँ आराम से। ठीक है, मैंने खींच लिया। ठीक है, इसको भी थोड़ा सा मोटा कर दो। ठीक है, चलिए बच्चों अब देखिए ये फिगर, ये फिगर देखिए दोनों एक जैसा है, थोड़ा सा रफ वर्क किया जाए। देखिए ये जो हमारा जिसका समीकरण है संगत समीकरण, ये है बच्चों एक्स प्लस वाई बराबर पचास। ठीक है, और ये जिसका संगत समीकरण है ये है हमारा थ्री एक्स प्लस वाई बराबर नाइन्टी। ठीक है, ये हमारा है ना, ये हमने पहले इसको दूसरा माना है और इसको हमने पहला माना है। ठीक है, यहाँ पे मान लेते हैं कि इसको हमने पहला माना है और इसको हमने दूसरा माना है। ठीक है, क्वेश्चन क्या कहता है उसके बारीकियों को समझना है। देखिए कहता है ना कि ए एक्स प्लस वाई, ठीक है, जरा ध्यान से, A X plus Y less than equal to fifty है। ठीक है, तो देखिए लेस देन का मतलब क्या होता है यही हमको समझाना है, इसलिए हमने रफ वर्क लिया है। ठीक है, <clears throat> लेस देन का मतलब क्या हो गया कि ये जो हमारा समीकरण एक है, ये हमारा जो समीकरण एक है, ठीक है, आगे भी आप बढ़ा सकते हो। लेस देन का मतलब होता है इस लाइन के नीचे, ठीक है, इस लाइन के नीचे ज़रा ध्यान दीजिएगा, इस लाइन के नीचे, बिल्कुल इस लाइन के नीचे, इस लाइन के हमको नीचे जाना है। ठीक है, अब चूंकि हमारा ये प्रथम पाद में है, ना इससे आगे बढ़ेंगे ना हम इससे आगे बढ़ेंगे। ठीक, अब दूसरा जो है हमारा कहता है थ्री एक्स प्लस वाई, ये भी है लेस देन नाइन्टी बच्चों, ठीक है। यानी कि हमको इस लाइन से भी हमको चाहिए नीचे, इस लाइन से ज़रा समझिएगा, इस लाइन से भी हमको चाहिए नीचे, ठीक है। इस लाइन से भी क्या चाहिए, नीचे चाहिए, इस लाइन से नीचे चाहिए, ठीक है, यहीं तक रखते हैं। अब ज़रा देखिए कॉमन पहलू को खोजना है कि कॉमन हमारा क्या होगा, ठीक है। बिल्कुल इत्मीनान से हम खोजेंगे कि देखिए पहले तो देखिए हम देखेंगे ये जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन जो बन रहा है उस पर गौर करेंगे बच्चों। ये पहला पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ये बन रहा है, दूसरा पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ये बन रहा है, तीसरा पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ये बन रहा है, चौथा पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ये बन रहा है, पांचवा ये बन रहा है, छठा ये बन रहा है, ठीक है। <clears throat> सभी को हमने बूंदा कर दिया, ओके। अब देखिए क्या है, सबसे पहला पॉइंट इसको मान लिया सपोज डेट हम ए मान लेते हैं, ठीक है। इस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन के बाद देखा जाए तो ज़रा देखिए, है ना, इस लाइन के नीचे चाहिए और इस लाइन से इधर चाहिए, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि ये वाला एरिया जो है ना हमारा, ये जो मैं रंग रंगीन करते जा रहा हूँ, ठीक है, वहाँ तक ये जा रहा है, ठीक है। हम यहाँ तक आके रुक जाते हैं, ठीक है, यहाँ तक आके रुक जाते हैं। और फिर हम इस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन की बात करें, इस लाइन से इधर चाहिए, इस लाइन से इधर, इस लाइन से इधर, यानी कि बीच का एरिया चाहिए, ठीक है। मैं इसको कलाई कर रहा हूँ, उसको देखिए बिल्कुल इत्मीनान से, ठीक है, यहाँ तक कर दिए। अब इस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन यहाँ से इधर, यहाँ से ऊपर, यानी कि यही एरिया होगा, ठीक है, ठीक है। थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ता है। <clears throat> अब देखिए क्या करना है कि हमको ये पॉइंट ऑफ इस, इस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन की बात करें हम, तो इससे ऊपर चाहिए, इससे इधर चाहिए, यानी कि यही एरिया चाहिए, इसको कलई कर दीजिए, ठीक है। <clears throat> ठीक है। अब यदि इस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन की बात करें हम, तो यहाँ से हम इधर की बात करते हैं, तो इस लाइन से भी नीचे चाहिए और इस लाइन से भी चाहिए, यानी कि बीच का यही एरिया चाहिए, ठीक है। और यदि इस इसका और इसके पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन की बात करें तो दोनों से नीचे का एरिया चाहिए, बीच का एरिया ये चाहिए, ठीक है। तो देखिए इस तरह से हमारा ये सुसंगत क्षेत्र बन जाता है, ठीक है। <clears throat> ये तो हमने रफ वर्क किया बच्चों। अब देखिए बिल्कुल इसको सुसज्जित तरीके से हम करते हैं, ठीक है। अब इसको हटा देते हैं, ये तो हमारा रफ वर्क हो गया, ठीक है। थोड़ा सा और समझना चाहते हैं तो उसको आप समझ लीजिए, मैं अलग से समझा देता हूँ, ठीक है।
ओके, चलिए कोई बात नहीं, ठीक है। अब देखिए करना क्या है बच्चों कि अब हम इस फिगर में आते हैं, चूँकि हमारा यही ज़रूरी चीज़ है, इसी फिगर में हम सारा काम करें। तो हमारा जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मैंने बताया था, ये, फिर ये, फिर ये, ठीक है, फिर उसके बाद ये, फिर ये और फिर ये, नामकरण कर सकते हैं। इसका हमने ए कर दिया, इसको हमने बी कर दिया, ये तो हमारा वही है, इसको हम सी कर देते हैं, ठीक है, इसको हम डी कर देते हैं और इसको ई कर देते हैं, ठीक है। सभी हमारा जो कटान बिंदु है सबको हमने सुनिश्चित, बिल्कुल सुसज्जित तरीके से सुनिश्चित कर लिया बच्चों, ठीक है। चलिए अब प्रथम पाद की बात आएगी तो हमारा यही पूरा एरिया चाहिए, ये हमारा बाई ओ एक्स, इसी में हमारा फिगर को बनना है, ठीक है। तो चलिए हम जज करते हैं कि हम सबसे पहले अब उठा लेते हैं यहीं से, ठीक है। हमारा इधर से इधर का एरिया चाहिए, इधर से इधर का एरिया चाहिए बच्चों, ठीक है, ठीक है। फिर देखिए यदि इस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन की बात करें तो इस लाइन से ऊपर चाहिए और इस लाइन से नीचे चाहिए, बात को समझिएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद में हमारा यदि इस दोनों लाइन की बात करें या फिर इस दोनों लाइन की बात करते हैं, क्योंकि ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है, तो यहाँ से नीचे का एरिया चाहिए, ठीक है, यहाँ से नीचे का एरिया चाहिए, ठीक है। अब यदि इस दोनों लाइन की हम बात करते हैं तो इस लाइन से भी नीचे और इस लाइन से भी नीचे, ठीक है। इसका मतलब क्या हो गया, कॉमन एरिया यही पार्ट होगा, कॉमन एरिया जो होगा हमारा ये पार्ट होगा, ठीक है। इस पार्ट को मैं रंगीन कर रहा हूँ, वही एरिया जो है हमारा आने वाला है, ठीक है। थोड़ा सा परेशानी होती है। अब देखिए ये दोनों लाइन की बात करें तो इस लाइन से भी नीचे और इस लाइन से भी नीचे, ठीक है, इसका अंदर कॉमन एरिया ये आएगा, ठीक है। यानी कि इस तरह से हमारा ये फिगर तैयार हो गया बच्चों, ठीक है। अब हमारा फिगर कैसा बन रहा है ये मैं आपको बता दूं, ठीक ना, कि हमारा फिगर देखिए इस प्रकार से साइड में आप इसको बना सकते हैं बिल्कुल अच्छे तरीके से। मैं साइड में बना देता हूँ यहाँ पे कि हमारा इसका जो फिगर बन गया इस प्रकार से बन गया, ठीक है। पहले हमारा यहाँ ऐसे बना, फिर यहाँ से ये ऐसे आया, ठीक है। यहाँ पे अच्छे तरीके से बना सकते हो, इसको ओ कह दो, इसको सी कह दिया हमने, इसको ई कह दिया और ये हमारा बी हो गया। यही चार शीर्ष कोण बच गया बच्चों, ठीक है, और यही हमारा एरिया आ गया, ठीक है। और चाहिएगा तो इसका हमारा नियामक यहाँ पर है ज़ीरो ज़ीरो, ये है हमारा बच्चों तीस और ज़ीरो, ठीक है, ये है हमारा ज़ीरो और पचास। अब देखिए इस ई पॉइंट का हमारा चाहिए कि कटान बिंदु, तो ये हमारा GRAPH नंबर एक, ठीक है, GRAPH नंबर एक और ये GRAPH नंबर दो का कटान बिंदु है। तो आप साइड में निकाल सकते हो, यहाँ पे निकाल लो, ठीक है। हमारा क्या है, x plus y, x plus y बराबर पचास और थ्री एक्स प्लस वाई बराबर नाइन्टी। आप इसको हल कर सकते हो। ये कट गया, माइनस टू एक्स बराबर माइनस चालीस, यानी एक्स बराबर बीस। किसी एक समीकरण में एक्स का मान बीस रखोगे तो वाई का मान तीस आ जाएगा, ठीक है, यानी आ जाएगा बीस और तीस, ठीक है। इस तरह का जो एरिया बन गया ना बच्चों, ये हमारा है ना, ये चारों शीर्ष जो है हमारा वृत्त के वृत्त पर है, ठीक है। इसका मतलब ये जो क्षेत्र बन रहा है बच्चों हमारा, ये हमारा सुसंगत क्षेत्र बन रहा है, ठीक है, ठीक है। और ये सुसंगत क्षेत्र कैसा बन रहा है बच्चों, तो हमारा बंद सुसंगत क्षेत्र है, ठीक है। और जब बंद सुसंगत क्षेत्र होता है ना, तो वहाँ पर जो समस्या दिया होता है z, ठीक है, z का हम अधिकतम, ठीक है, या न्यूनतम मान निकाल सकते हैं, या क्या निकाल सकते हैं, न्यूनतम मान निकाल सकते हैं, ठीक है। थोड़ा सा परेशानी होता है लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, इसलिए हमने अलग से ही क्षेत्र बना दिया, ठीक है। अब देखिए इसके बाद क्या करना होता है, तो जो हमारा सुसंगत क्षेत्र बन रहा है बच्चों, ठीक है, उसको हम एक खांचा तैयार करते हैं, बिल्कुल इत्मीनान से, बिल्कुल आराम से, ठीक है। देखिए कैसे बनाएंगे उसको, ठीक है। ये तो फिगर आपको दिख ही रहा होगा, एक बना लो डायग्राम आप इस तरह से, ठीक है। और इस डायग्राम में जितना भी शीर्ष बिंदु बन रहा है सबको हम लिखेंगे, ठीक है, सबको हम क्या करेंगे, लिखेंगे। इधर हम लिख देते हैं शीर्ष बिंदु, ठीक है। यहाँ पर ले लेते हैं हम z, जो समस्या दिया हुआ है ये है फोर एक्स और प्लस वाई, ठीक है। अब जैसे हमारा पहला शीर्ष बिंदु यदि मान लीजिए हम यहीं से इसी को लेके चलते हैं, ये ओरिजिन है ज़ीरो ज़ीरो। तो यहाँ से इस पर हम जेड का मान निकाल लेंगे, ये हो जाएगा चार गुने जीरो और प्लस जीरो, तो ये हो गया जीरो हमारा। फिर हमारा है ये सी शीर्ष बिंदु है, सी है, ठीक है। सी का कोऑर्डिनेट है बच्चों तीस और जीरो। तो यहाँ से जेड का मान निकाले तो चार गुने हो जाएगा तीस और प्लस जीरो यानी कि एक सौ बीस। फिर हमारा ई है, ई को बीस और तीस है, ठीक है। यहाँ से जेड का मान निकालेंगे हम चार गुने बीस और प्लस तीस, तो ये हो जाएगा अस्सी एक सौ दस। और फिर लास्ट का जो हमारा निकला है वो है बी, ये है बच्चों जीरो और पचास, ठीक है। यहाँ जेड बराबर हो जाएगा चार गुने जीरो और प्लस ये हो गया पचास बराबर पचास। अब हमको देखना है कि किस पर अधिकतम मान आ रहा है, ठीक है। तो देखिए शीर्ष सी पर जो है अधिकतम मान आ रहा है, यानी कि ये हो जाएगा जेड का अधिकतम मान, जेड का अधिकतम मान, ठीक है। और यहाँ ओ पर हमारा न्यूनतम आ रहा है, इसलिए यहाँ पर लिखेंगे जेड का न्यूनतम मान, ठीक है। इस तरह से आपको लास्ट में डायग्राम बना देना है, ठीक है। यदि और भी परेशानी हो, ठीक है, तो मैं अगला क्वेश्चन आपको बताता हूँ, ठीक है। अगला क्वेश्चन को ज़रा ध्यान से देखिएगा, ठीक है। तो ये हमारा पहला क्वेश्चन था बच्चों जिसको हमने करा, ठीक है। अब बच्चों दूसरा प्रश्न हम आपके सामने रखते हैं और हमने प्रयास किया है इसको आपको अच्छी तरह से समझाने का। देखिए हमारा यहाँ समस्या है three x plus two y बराबर इसका न्यूनतम क्रम निकालना है, सबका संगत समीकरण निकाल दो पहले। एक्स प्लस वाई बराबर आठ, दूसरा है थ्री एक्स प्लस वाई बराबर पंद्रह, ठीक है, थ्री एक्स प्लस वाई बराबर पंद्रह, ओके। अब सबका डायग्राम पहले खींचना है, ठीक है, फिर हम आपको बताते हैं कि कैसे हम निकालेंगे। तो डायग्राम खींचने के लिए खांचा बना लो, सबसे अच्छा नि-, नियम यही है बच्चों, ठीक है। इस तरह से हमने खांचा तैयार कर लिया, यहाँ एक्स और यहाँ वाई, ठीक है। यहाँ पहले हम एक्स में जीरो रखेंगे तो वाई में आठ, और वाई में जीरो रखेंगे तो एक्स में आठ। यदि इसका खांचा हम तैयार करें यहाँ पे, ठीक है, ज़रा ध्यान दीजिए, इधर हम लिखते हैं एक्स और ये वाई, तो यहाँ एक्स में जीरो लिखेंगे तीन गुना जीरो जीरो, ये पाँच बाई और पंद्रह, तो बाई बराबर तीन। अब अगर बाई में जीरो करेंगे तो एक्स बराबर पाँच आ जाएगा, ठीक है। तो इसका डायग्राम सबसे पहले खींच लो आप, उसके बाद देखा जाएगा क्या करना है, ठीक है। यानी कि हम क्या करते हैं, इस तरह से एक डायग्राम खींचते हैं, ठीक है, ये हो गया हमारा ज़ीरो, ये हो गया एक्स, ये हो गया वाई। हम ऐसा करते जाए तो है बड़ा नहीं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक दो तीन चार पाँच छः सात और ये आठ। ठीक है, बराबर काट लिए। पहला देखिए एक्स में जीरो वाई में आठ है, ये बिंदु आएगा। दूसरा है बच्चों एक्स में आठ वाई में जीरो, तो ये बिंदु आएगा, है ना। हम दोनों को पहले मिला देते हैं, ठीक है, और इसको थोड़ा सा मोटा कर देते हैं, ठीक है, क्योंकि हमको प्रथम पाद में चाहिए तो इधर डॉटेड कर दीजिए, इधर इधर डॉटेड कर दीजिए। दूसरा है एक्स में जीरो वाई में तीन, और ये है एक्स में पाँच वाई में जीरो, ये है। इस लाइन को भी आप खींच दो, खींच दिया, यानी कि यहाँ पर हो गया हमारा आठ जीरो, ये हो गया बच्चों जीरो और आठ, और ये हो गया हमारा जीरो और तीन, और ये हो गया बच्चों पाँच और जीरो। ठीक है, अब देखिए तो सीधा सीधा क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या है इसको समझा जाए। ठीक है, कि देखिए क्या कहता है, कहता है A X plus Y greater than equal to आठ। जब ग्रेटर की बात होगी ना तो पहला GRAPH हमने ये बनाया है, ठीक है, बिल्कुल इसके अपर एरिया की बात होगी, ठीक है, इसका अपर एरिया इधर होगा, ठीक है, इसका अपर एरिया इधर होगा, इधर का भाग होगा ये अपर एरिया, ठीक है। चलिए अब हमारा दूसरा है लेस देन, ठीक है, यहाँ three x plus y five y बराबर ये है पंद्रह, इसका लेस देन है। दूसरा हमारा क्या है three x plus five y less than का मतलब होता है ये जो लाइन है ना, इस लाइन के नीचे, ठीक है, इस लाइन के नीचे का एरिया, ठीक है। चलिए अब यही देखिए बच्चों क्लियर हो गया। अब हमारा जो ये क्षेत्र बन गया, ठीक है, यदि नामकरण भी किया जाए, सपोज that इसका मैं नाम ए कर दूं, इसको मैं बी लिख दूं, इसको मैं सी लिख दूं, इसको मैं डी लिख दूं, तो बताइए कि सबों में शामिल एरिया कौन मिल रहा है। ये हमारा इधर जा रहा है, ये हमारा इधर जा रहा है, इसका मतलब इसका कोई भी कॉमन क्षेत्र नहीं बन रहा है बच्चों, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है ना, सुसंगत क्षेत्र नहीं बन रहा है, ठीक है, सुसंगत क्षेत्र जो है का निर्माण नहीं हो रहा है, ठीक है, निर्माण नहीं होता है, ठीक है। जब सुसंगत क्षेत्र का निर्माण नहीं होता है, इसका मतलब क्या हो गया, इसका कोई हल नहीं होगा, इसका कोई हल नहीं होगा, ठीक है। और बताए थे सुसंगत क्षेत्र दो तरह से होता है बच्चों, एक बंद होता है और दूसरा जान लीजिए कि खुला होता है, ठीक है। दोनों में से कोई नहीं है। नहीं, सुसंगत क्षेत्र का मतलब होता है सबों के बीच का एरिया, ठीक है, जो सभी में शामिल हो, तो इसका कोई हल नहीं होगा, ठीक है। चलिए बच्चों, ये तो हमारा हो गया बच्चों क्वेश्चन नंबर दूसरा, ठीक है। एक हम तीसरे की भी चर्चा कर लेते हैं और मैं आपके सामने रखा हूँ तीसरा नंबर प्रश्न। देखिए तीसरा नंबर क्वेश्चन दिख गया होगा। तो यहाँ पर भी क्या कर लो, सबसे पहले सबका संगत समीकरण लिख लो, एक्स प्लस वाई बराबर थ्री, इसका लिख लो एक्स प्लस वाई बराबर टू, और इसका मतलब तो बच्चों हमेशा होता है प्रथम पाद, ठीक है, नहीं प्रथम पाद के फिगर से ही मतलब है। इसके डायग्राम को खींचने के लिए इस तरह से खांचा बना सकते हैं आप, ठीक है। यहाँ एक्स ले लो, यहाँ वाई, एक्स में जीरो करोगे तो वाई में एक, वाई में जीरो करोगे तो एक्स में तीन। यहाँ पे क्या है, यदि इसका खांचा आप बनाओगे, ठीक है, इस तरह से, ये हो गया एक्स और ये हो गया वाई बच्चों। एक्स में जीरो होगा तो वाई में दो, और एक्स वाई में जीरो होगा तो एक्स में दो, ठीक है। चलिए अब इसके डायग्राम को खींचते हैं, ठीक है, ओके। हो गया एक्स ओ वाई, ये हो गया एक दो और तीन, ठीक, इधर हो गया एक दो और ये तीन। हमारा देखिए पहला बिंदु है बच्चों जीरो वन, तो हमारा ये हो जाएगा जीरो वन। दूसरा है तीन जीरो, तो ये हो जाएगा, इसको हमने मिला दिया, ठीक है। चूँकि प्रथम पाद से ही मतलब है तो ज़्यादा हमें बनाना नहीं, ना इधर बनाना है ना इधर बनाना है, ज़्यादा की जगह डॉटेड लाइन पर कर दीजिए। और दूसरा है एक्स में ये ज़ीरो दो और ये बच्चों है दो ज़ीरो, ठीक है। ज़रा इसको देखिए, इसको उन्होंने मोटा कर दिया, ठीक है। ये हमारा पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मिल रहा है। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन क्या कहता है, ठीक है, ज़रा ध्यान देना है, क्योंकि प्रथम पाद में है तो इसी एरिया में हमारा फिगर बनेगा, ठीक है। तो कहता है ना कि सबसे पहले ये हमारा इसको हमने समीकरण एक माना था, ठीक है, चूँकि इसका नियामक है तीन ज़ीरो और ये है ज़ीरो वन, इसका नियामक है बच्चों ज़ीरो दो और ये है हमारा दो और ज़ीरो। तो हमने इसको पहला माना था बच्चों, ठीक है। तो कहता है कि इस ला ग्रेटर, देखिए क्वेश्चन क्या कहता है, X plus three Y greater than three. इसका मतलब ना कि इस तरह से जो ये लाइन हमने खींचा ना, ये लाइन खींचा, इसका हमको अपर एरिया चाहिए, यानी इस रेखा से ऊपर का एरिया चाहिए, ठीक है, इस रेखा से ऊपर का एरिया चाहिए, ठीक है, इस रेखा से ऊपर का एरिया चाहिए, बिल्कुल, ठीक है। अब क्या कहता है हमारा, दूसरा भी कहता है कि X plus Y greater than two है, यानी कि दूसरा जो लाइन है, यानी ये जो GRAPH है हमारा GRAPH नंबर टू है, इसके भी अपर एरिया चाहिए, यानी यहाँ से ऐसे चाहिए, ठीक है, यहाँ से ऊपर का एरिया, इसको मैं मोटा करता ताकि ज़्यादा आप समझिए, इससे हमको चाहिए अब ऊपर का एरिया चाहिए, यहाँ से भी ऊपर का चाहिए, ठीक है, और, और यानी कि इस लाइन, यही लाइन है ना, इस लाइन से ऊपर का एरिया चाहिए, ठीक है, इस लाइन के ऊपर का एरिया, ठीक है। तो अब हमको देखना है कि कॉमन एरिया कौन-कौन सा आ रहा है, ठीक है। इसके लिए सॉलिड है कि हम एक रफ वर्क तैयार करते हैं, ठीक है। ज़रा देखिए रफ वर्क क्या हो सकता है, देखिए इसको मैं साइड कर देता हूँ, देखिए ज़रा हमने रफ वर्क खींच रहे हैं, ठीक है, इसलिए साइड में इसको देख लीजिएगा कि एक लाइन हमने ऐसे खींचा, ठीक है, तो यहाँ से इसका अपर एरिया चाहिए, ठीक है, यहाँ से इसका अपर एरिया चाहिए। दूसरा लाइन हमने ऐसे खींचा, ठीक है, तो यहाँ से भी अपर एरिया चाहिए, ठीक है। इसका मतलब यहाँ पर हमारा सुसंगत क्षेत्र बन रहा है लेकिन खुला बने। कॉमन एरिया कहाँ से चाहिए, देखिए यहाँ से, ये पॉइंट से इधर का एरिया चाहिए हमको ये, ठीक है, ये एरिया चाहिए, है ना, ये हम कर रहे हैं ये और ये, ठीक है, और यहाँ से हमको इधर का एरिया चाहिए, ठीक है, यानी कि ये इस तरह का एरिया हमको चाहिए, ठीक है। तो यहाँ भी डायग्राम में हम क्या करते हैं बच्चों कि इसी तरह से बनाते हैं, यानी हमको चाहिए, यानी तो रफ वर्क में हो गया। यदि हम शॉर्टकट में एक हम तैयार करते हैं यहाँ पे, ठीक है, तो देखिए कैसा एरिया चाहिए। ये हमारा पॉइंट है जीरो दो, तो ये हमारा ऐसे गया, ठीक है। फिर ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है, ठीक है। फिर यहाँ से हमको ऐसे चाहिए, यहाँ से हमको फिर ऐसे चाहिए, ठीक है। और फिर यहाँ से हमको ऐसे चाहिए, यानी कि ये एरिया चाहिए बच्चों, ठीक है। ये एरिया हमको चाहिए, ये एरिया हमको चाहिए, यानी कि देखिए कै गो पॉइंट मिल रहा है, एक दो और ये तीन पॉइंट ही मिल रहा है। तो इस GRAPH में देखते हैं तो देखिए ये इसका नामकरण हम ए करते हैं, इसको बी कहते हैं, ये हमारा सी है, इसको हम डी कहते हैं, इसको ई कहते हैं। इसमें हमको ज़रूरत कौन कौन पड़ गया, तो ए पॉइंट पड़ गया बच्चों, दूसरा हमारा सी पॉइंट पड़ गया और तीसरा जो है ई पॉइंट पड़ गया। इसका कोऑर्डिनेट तो हम लिख सकते हैं तीन जीरो। और रह गया सी का पॉइंट, सी का हम कैसे निकालेंगे, ठीक है। तो सी का निकालने के लिए क्या करना होगा कि GRAPH नंबर एक यानी एक्स प्लस थ्री वाई बराबर थ्री और दूसरा एक्स प्लस वाई बराबर टू, इसको हल कर दीजिए, को घटा दीजिएगा तो ये कट जाएगा, टू वाई बराबर एक है ना, टू वाई बराबर एक यानी वाई बराबर ये हाफ हो जाएगा। तो इसका मतलब है हमारा एक्स बराबर जो हो जाएगा ये थ्री बाई टू हो जाएगा, ठीक है। तो आप सी का कोऑर्डिनेट भी निकाल लिए, ये हमारा जो है सी पॉइंट का कोऑर्डिनेट, ठीक है। अब क्या कर सकते हो, बिल्कुल देख लो आराम से कि हमारा ये एरिया बन गया बच्चों, ठीक ना। थोड़ा सा परेशानी होता है लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, इसको बिल्कुल आराम से बनाएंगे हम, ठीक है ना। चलिए अब हम क्या करेंगे कि एक अलग से खांचा तैयार करेंगे, यानी कि इस तरह से शीर्ष बिंदु को तैयार करेंगे हम, ठीक है। कि हमारा कौन कौन, ये हमारा जो सुसंगत क्षेत्र बना है ये हमारा खुला सुसंगत क्षेत्र है बच्चों, खुला सुसंगत क्षेत्र है, ठीक है। तो इसका या तो अधिकतम निकाल सकते हैं या तो न्यूनतम निकाल सकते हैं, ठीक है, ओके। तो अब हम क्या कर सकते हैं कि इसको मैं इस तरह से रखता हूँ, ठीक है। और चूँकि इसकी ज़रूरत पड़ने वाली है, ठीक ना, तो मैं इधर ही बना देता हूँ साइड में आपका, मैं यहाँ बना देता हूँ, ठीक है। चूँकि चित्र तो हमारा बन गया, एक मैं यहाँ पे बना देता हूँ आपका अलग से खांचा, ठीक है। यहाँ पर लिखते हैं बच्चों शीर्ष बिंदु, और यहाँ पर z। तो पहला शीर्ष बिंदु मिल गया ए, जिसका कोऑर्डिनेट है बच्चों जीरो दो, और z बराबर जो दिया हुआ है three x plus five y, ठीक है। तो इस पर वैल्यू रखिए, z बराबर हो जाएगा तीन गुने जीरो प्लस पाँच गुना दस यानी कि दस। दूसरा मिल गया c, यानी एक बटा तीन बटा दो और एक बटा दो, तो ये हो जाएगा z बराबर तीन गुने तीन बटा दो प्लस पाँच गुने एक बटा दो, तो हो जाएगा नौ पाँच चौदह बटा दो यानी कि सात। और तीसरा मिल गया ई तीन जीरो, ठीक है। तो ये हो जाएगा z बराबर ये हमारा हो जाएगा तीन गुने तीन और प्लस ये जीरो, तो हो जाएगा नौ। तो इस तरह का समस्या में हम बच्चों अधिकतम या न्यूनतम ही निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर यदि अधिकतम की बात की जाएगी तो ए बिंदु पर आएगा, ठीक है। यानी z का अधिकतम मान जो है ये हमारा नौ होगा, ठीक है। इस तरह से बच्चों हम एग्जाम में हम बना सकते हैं आराम से, ठीक है। तो इस तरह हमने तीन डायग्राम को समझाया बच्चों, ताकि आप अच्छे से इसको समझ सको, ठीक है। ओके बच्चों।